अब आपको pulao बनाने में कभी डर नहीं लगेगा। अगर आप चाहते हैं आपका pulao खिला खिला बने, बिल्कुल भी चावल चिपके नहीं, तो इस वीडियो को पूरा देखें। इसे हम बनाएंगे Pressure Cooker में, आपका pulao एकदम खिला खिला बनेगा। ज़रूर ट्राई करें इस रेसिपी को, आपको बहुत पसंद आएगी। pulao बनाने के लिए हमें यहाँ पे चावल लेने होंगे। अब मैं आपको यहाँ पे रिकमेंड करूँगी, जब भी आप pulao बना रहे हैं ना, तो हमेशा बासमती चावल से बनाएंगे तो वो दिखने में बहुत अच्छा लगता है और खाने में भी। लेकिन अगर आपके पास ये नहीं है तो आप नॉर्मल घर के चावल भी ले सकते हैं। मैंने यहाँ पे इन्हें basmati rice लिए हैं। जितना लॉन्ग ग्रेन राइस होगा उतना pulao अच्छा लगता है। इसे हम वॉश कर लेते हैं और अच्छे से धो लेने के बाद सिर्फ 10 मिनट के लिए इसे हमें भिगा के रख देना है। तब तक हम pulao वगैरह की तैयारी करेंगे, तब तक ये भीग जाएंगे। तो इन्हें मैंने अच्छे से धो के 10 मिनट के लिए रख दिया है। इधर मैंने सब्जियां ले ली हैं थोड़ी सी, जैसे प्याज, शिमला मिर्च, मटर, गाजर और 2-3 हरी मिर्ची को इस तरह से चीर के लिया है, ताकि जो pulao है हल्का सा स्पाइसी भी बने। आप अपने पसंद के और सब्जियां भी इसमें ऐड कर सकते हैं या जो आपको नहीं पसंद है उसे हटा सकते हैं। प्याज आपको लेनी है, हरी मिर्ची लेनी है। अगर आप गाजर मटर डालते हैं तो pulao अच्छा बनता है। फिर हमने यहाँ पे खड़े मसाले लिए हैं, जैसे तेज़पत्ता, एक Star anise, इलायची, javitri और ये जो जीरा है ये Shah jeera है। अगर आपके पास ये जीरा नहीं है तो नॉर्मल जीरा ले सकते हैं। तो आप देख सकते हैं ये सारे खड़े मसाले आपको निकाल लेने हैं पहले ही। फिर हमें यहाँ पे कुकर लेना है और कुकर में ऑयल डाल देना है। अब सबसे बड़ी यही दिक्कत होती है लोगों को कि pulao खिला खिला नहीं बनता है, लेकिन आज तो हम pulao cooker में बना रहे हैं तो यही चैलेंज है। तो हमें यहाँ पे तेल गरम करके इसमें सारे जो खड़े मसाले निकाल के रखे थे ये सारे डाल देने हैं एक टाइम पे। फिर इसके बाद ये जितनी भी वेजीज थी हमने सारी डाल दी हैं गरम तेल में। तेल को अच्छा गर्म करें, उसके बाद ये सारी चीज़ें डालें। इसके बाद आपको इन्हें फ्राई कर लेना है, हल्का सा सौटे करना होगा 1-2 मिनट के लिए। आप ये pulao अगर घी में बनाएंगे तो इसका टेस्ट और भी ज़्यादा अच्छा आएगा। हल्का सा सौटे करने के बाद आपको इसमें सीधा चावल डाल देने हैं। ज़्यादा पकाना नहीं है सब्ज़ी को, ना ही जलाना है। अच्छे से चावल डाल देने के बाद पानी पूरा निकाल के चावल डालें और इसे हाई फ्लेम पे 1-2 मिनट के लिए हम फ्राई करेंगे। चावल को अगर आप पहले ही फ्राई कर लेते हैं तो इससे टेस्ट भी अच्छा आता है और ये खिले खिले बनते हैं। तो बस 1-2 मिनट के लिए आप इसे फ्लैट स्पैचुला से चलाते हुए फ्राई कर लें। जैसे आपको लगे फ्राई हो गया, पानी सूख गया है, उसके बाद आपको लास्ट में पानी डाल देना है। 1.5 cup पानी डालेंगे हम इसमें। 1.5 cup ही चावल थे तो 1.5 cup आपको पानी डालना है और नमक डाल दें स्वाद के हिसाब से। पानी का हिसाब एक और हम इस तरह से देखेंगे, जितने हमारे ये चावल हैं ना, बस पानी थोड़ा ऊपर ही रहना चाहिए, मतलब पानी एकदम लेवल ही है। आप देख सकते हैं ज़्यादा पानी में भीगे हुए नहीं है। यही मेजरमेंट रखें, आपके चावल बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगे। 2 सीटी हमें लगानी है मीडियम टू हाई फ्लेम पर, मतलब गैस को आपको मीडियम से थोड़ा ऊपर रखना है और इसमें 2 सीटियाँ लगा लें। 2 सीटी जैसी लग जाए आप गैस तुरंत बंद कर दें और इसे 2 मिनट बाद खोलें, मतलब तुरंत नहीं खोलना है आपको। जैसे 2 मिनट हो जाए उसके बाद इसका सारा प्रेशर निकालें और खोल लें। अगर आप प्रेशर में ही रहने देंगे तो ये बहुत ज़्यादा स्टिकी हो सकते हैं, ख़राब हो जाएंगे।
ये देखिए चावल हमारे अच्छे से तैयार है, एकदम खिले खिले हैं, एकदम अच्छे से पक चुके हैं। आखिरी में हम हरा धनिया डाल देते हैं और एक फोक की मदद से क्या करेंगे, एक बार इसे मिक्स कर लेंगे। ऐसा करने से ये होता है कि जो नीचे के चावल है वो ओवर कुक नहीं होते हैं और जो ऊपर के चावल हल्के फुल्के कच्चे होते हैं तो वो पक जाते हैं अच्छे से। तो इस तरह से आपको एक मिक्स ज़रूर कर देना है गरम गरम में ही, लेकिन फोक से करें ताकि टूटे नहीं। इसके बाद हम इसे एक दो मिनट के लिए कवर करेंगे ताकि धनिया की खुशबू आ जाए इसमें और चावल हमारे बिल्कुल तैयार हैं। इस तरीके से अगर आप चावल को प्रिपेयर करेंगे तो आपके चावल लंबे समय तक खिले खिले रहेंगे। आप ठंडे भी कर देंगे तो भी ये बिल्कुल एक एक दाना इनका खिला खिला रहेगा। ये इतने ज़्यादा अच्छे बनते हैं। आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। बनाना एकदम आसान है, सीधा आप कुकर में बना सकते हैं बिना किसी टेंशन के और आपका एक एक चावल का दाना खिला खिला बनेगा इस pulao का। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। फिर मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ।